दोस्तों एलॉन मस्क का एक्स जो कि पहले Twitter हुआ करता था, एक ऐसा Social media प्लेटफॉर्म है जहां पर आप अपनी कोई भी कंप्लेंट होती है तो डाल देते हो तो वो तुरंत ही रिप्लाई कर देते हैं, क्योंकि उनको पता है भैया बहुत सारे लोग देख रहे हैं, कोई प्राइवेटली आपने ईमेल नहीं किया है या फिर वहाँ पर कोई कमेंट कर दी कि भैया इस तरीके की चीज़ होगी, ये दुनिया तक पहुँच जाती है चीज़ें, जिसकी वजह से उनका भी रिप्लाई फटाफट आ जाता है। मान लो आपको फ्लिपकार्ट के अंदर दिक्कत है, उनको कंप्लेंट कर दी, अमेजोन के अंदर दिक्कत है उनको कंप्लेंट कर दी, या किसी बाइक के साथ दिक्कत है, कार के साथ दिक्कत है, तो मतलब उन कंपनी को टैग करके जब आप इस तरीके की पोस्ट लिखते हो तो वो रिप्लाई करते हैं। तो एक तरीके से कह सकते हो भाई ये सभ्य लोगों का एक Social media प्लेटफॉर्म है, लेकिन इसके ऊपर एडल्ट कंटेंट भी देखने को मिल जाता है, इस पे वॉयलेंस भी देखने को मिल जाती है, लेकिन आप देखना नहीं चाहते और अचानक से स्क्रॉल करते करते आपको दिख जाती है, अरे भैया ये क्या आ गया मेरे सामने। तो इस तरीके की चीज़ों को रोकने के लिए अब एक्स के ऊपर एक वार्निंग भी आया करेगी। शायद वो एडल्ट कंटेंट को ब्लर कर दिया जाएगा और उस पर लिख दिया जाएगा भैया ये एडल्ट कंटेंट है, ये सेफ नहीं है आपके लिए, 18 प्लस। तो मतलब इस तरीके की चीज़ें लिखी हुई आ जाएंगी जिससे कि आप पहले ही अलर्ट हो जाओगे भैया इस पर क्लिक नहीं करना, क्लिक कर दिया तो भैया कुछ और ही शुरू हो जाएगा, जिसकी वजह से एटलीस्ट आप सेफ रहोगे इस तरीके के कंटेंट से। क्योंकि अगर फैमिली वाले हो या किसी ऑफिस में हो और कहीं पर पब्लिक प्लेस पे हो और इस तरीके की चीज़ें चल जाएँ तो भैया क्या हाल होगा वो आपको पता है। तो इस वजह से इस तरीके की वार्निंग आनी ज़रूरी है जो कि आएगी अब इस पे। दोस्तों यूएस के अंदर टीसीएस के ऊपर इल्ज़ाम लग रहे हैं, यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के ऊपर इल्ज़ाम लग रहे हैं कि वो अमेरिकन्स को हटा रहे हैं और उनकी जगह इंडियंस को लगा रहे हैं। ऐसा इल्ज़ाम अब तक 22 अमेरिकन्स ने लगा दिया है कि भैया ये हमारी जगह पर एच वन बी वीज़ा पर आए हुए इंडियंस को हायर कर रहे हैं बजाय किसी और अमेरिकन्स को कर लें। मतलब हमें तो निकाल रहे हैं लेकिन उसकी जगह इंडियंस को ले आते हैं, ये नहीं कि किसी और अमेरिकन को लगा दे। अगर इतने ही वो बन रहे हैं कि भैया हमारी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है इनको, तो भैया हमारी जगह किसी और को ले लो, ये ले रहे हैं इंडियंस को। तो इस वजह से वहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन का केस डाल दिया गया टीसीएस के ऊपर कि ये हमारी रेस और एज को लेकर रिप्लेसमेंट कर रहे हैं, हमें इक्वल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी नहीं दे रहे हैं अमेरिका के अंदर, जो कि एक रूल है वहाँ पे। तो इस तरीके के इल्ज़ाम लग रहे हैं, जो कि नॉर्मल सी बात है। हमारे इधर तो भैया अप्रोच से ही काम चलता है, और ऊपर से अगर आप एक ही जगह से आते हो, एक ही गांव से आते हो, या फिर एक ही स्टेट से आते हो, या एक ही देश से आते हो, फिर तो वारे नहीं आ रहे हैं भाई। और यहीं पर दोस्तों सिंगापुर के अंदर अब 40 साल से ऊपर के लोग जो कि IT field के अंदर मौजूद हैं उनको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिखाने के लिए दोबारा से यूनिवर्सिटी भेजने का सजेशन दे रहा है कि भैया तुम्हें ज़रूरत है अपने स्किल बढ़ाने की, क्योंकि पहले के वक्त में तो नहीं होती थी इस तरीके की चीज़ें, लेकिन अब आ चुकी है। तो उससे मैचअप करने के लिए आपको I think university में जाके दोबारा से ये एआई के स्किल सीखने चाहिए, क्योंकि जो यंगस्टर आ रहे हैं उनके साथ में अगर मैच करना है तो इस तरीके की चीज़ें करनी पड़ेंगी। दोस्तों ओपन एआई ने अनवील कर दी है एक ऐसी वॉइस इंजन टेक्नोलॉजी जो कि आपकी आवाज़ को सिर्फ 15 सेकंड के अंदर क्लोनिंग कर सकती है। मतलब कि वो सिर्फ 15 सेकंड के लिए आपकी आवाज़ सुनेगी, आप उसको बोल के बताओगे कुछ, उसके बाद में वो आपकी आवाज़ की नकल निकाल सकती है, और वो भी दूसरी लैंग्वेजेस के अंदर भी। फिलहाल के लिए उन्होंने इसको वाइडली रिलीज़ नहीं किया है, कुछ लोगों के लिए ही रिलीज़ किया गया जो कि उनके प्रीमियम सब्सक्रिप्शन वाले हैं, तो उनके पास में इस तरीके की चीज़ है जो कि वॉइस क्लोनिंग कर सकती है। दोस्तों मुंबई का रहने वाला मोहित निगम 2018 में 33 साल का हुआ करता था और वो बैंकॉक गया था घूमने के लिए और बैंकॉक से मुंबई की फ़्लाइट थी उनकी संडे की, 2018 के वक्त की बात कर रहा हूँ। लेकिन वो फ़्लाइट 24 घंटे से भी ज़्यादा लेट हो गई, जिसकी वजह से वो फ़्लाइट उड़ी मंडे को और मंडे को इसका ऑफिस था, तो ये घर पहुँचा काफ़ी ज़्यादा लेट, तो ऑफिस क्या ही जाता, जिसकी वजह से उस दिन इसकी छुट्टी हो गई और जो भी नुकसान हुआ उसको लेकर इसने फिर कंज्यूमर कोर्ट में केस फाइल कर दिया। और इतने सालों के बाद में अब जाके इस बंदे को इंसाफ मिला है कि हाँ, उस एयरलाइंस की गलती थी, उसकी फ़्लाइट लेट हुई और उसके वजह से इनकी जॉब का नुकसान हुआ, काम का नुकसान हुआ, इसकी वजह से फिर इनको अब पिचासी हज़ार रुपये का कंपनसेशन दिया है। और ऐसा इंसिडेंट हुआ था इंडियन रेलवे के साथ में भी, जब एक बंदे की ट्रेन इतनी ज़्यादा लेट हो गई थी कि उसका भी जॉब का नुकसान हुआ था, तो उसको भी कुछ कंपनसेशन मिला था। तो इस तरीके की चीज़ें कुछ ज़िद्दी बंदे कर जाते हैं, भाई नुकसान तो नुकसान, लड़ूंगा पूरा, तो इस तरीके से लड़े और जीत गए। और मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, ये जो बंदा था इसका मंडे की ड्यूटी थी और संडे को रिटर्न कह रहा है कि पूरे ही मज़े लेके निकलूंगा। भाई शनिवार को निकल जाता, एक दिन का रेस्ट ले लेता, घर पे फिर चला जाता, नहीं पूरा ही वसूलूंगा। दोस्तों आपने कई सारे ऐसे यूट्यूबर देखे होंगे जो कि ऐसी ऐसी जगहों पर जाके दिखाते हैं जहां पर आप शायद सोचो भी ना जाने की, जैसे कि मान लो चले गए ऐसे देश में जहां पर टेररिस्ट ही टेररिस्ट भरे पड़े हैं, किसी ऐसे देश में चले गए जहां पर गैंगस्टर ही गैंगस्टर है। अब यहाँ पर अमेरिकन यूट्यूबर जिसका नाम है एंडरसन पेरे मल्फो, वो हेती के अंदर जाकर गैंगस्टर के साथ में वीडियोस बनाना चाहता था, तो हेती के अंदर उतरा, होटल में रुका और उसके बाद में उसकी वीडियो ही नहीं आई, क्योंकि वहाँ पर लैंड करने के कुछ दिनों बाद जब वो व्लॉगिंग व्लॉगिंग कर रहा था तो उसको गैंगस्टर्स ने उठा लिया था और उस गैंग का नाम है 400 माउजो गैंग, जो कहा जाता है कि वही पूरा हेती जो नेशन है वो चलाती है। और ये जिस तरीके का भी टूरिज़्म ये यूट्यूबर करते हैं, इनको एक्चुअली में डेंजर टूरिज़्म कहा जाता है कि ये जान का रिस्क लेके वहाँ पे जाते हैं, व्लॉगिंग करते हैं, ये सारी चीज़ें करते हैं, जिसके बाद में जब इस तरीके की चीज़ें हो जाती हैं तो इसके बाद में अब रैंसमवेयर दे के ही छूटते हैं। दरअसल यहाँ पर छः लाख यूएस डॉलर मांगे गए हैं, जिसमें से चालीस हज़ार यूएस डॉलर तो दे दिए गए हैं, बंदा अभी तक नहीं छोड़ा गया है। इस बात को काफ़ी ज़्यादा दबाया जा रहा था क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा फेमस यूट्यूबर था, तो ये समझ रहे थे कि भाई इससे और ज़्यादा निकाला जा सकता है, तो भैया फिलहाल के लिए चालीस हज़ार यूएस डॉलर चुका दिया गया, लेकिन और देना है तब जाके ये इसको रिलीज़ करेंगे और ये अपनी कंट्री के अंदर वापस आ जाएगा। ये गैंग इतनी ज़्यादा डेंजरस है कि लास्ट ईयर इन्होंने चार हज़ार चार सौ पैंतालीस लोगों को मार दिया था और कई सारे इंजर्ड किए थे। और इस साल की शुरुआत अभी तक देखो कौन सा महीना चल रहा है, इन्होंने पंद्रह सौ चौवन लोगों को ऑलरेडी मार दिया है। तो ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक गैंग है, जो कहा यह जाता है कि भैया यही हेती को चला रही है, न कि वहाँ की गवर्नमेंट चला रही है। तो भैया ये बंदा तो फंस गया है वहाँ पे इस तरीके की ब्लॉगिंग करके। तो भैया जो भी जाने की कोशिश करते हैं कि हम ऐसे डेंजरस इलाके में जाएंगे जहाँ पर जाने के बाद में हम वायरल हो जाएंगे, तो भाई वायरल तो ये बंदा हुआ है, लेकिन अब इसकी जान रिस्क में है। हो सकता है वहाँ पे ब्लॉगिंग कर रहा हो ना कर रहा हो कि भाई पैसे ले ले, छः लाख यूएस डॉलर देता हूँ, लेकिन व्लॉग तो बनाने दे। बट I think जैसे ही ये रिलीज़ होगा ना, ये तो भाई तौबा तौबा कर लेगा कि अगली बार से नहीं जाना किसी भी इस तरीके के देश के अंदर जहाँ पर गैंगस्टर ही गैंगस्टर भरे रहते हैं। मतलब इनको शौक होता है ना कि थोड़ा खतरा भी मोल लेंगे तो व्यूज़ ज़्यादा आ जाएंगे।